नारत जी की ताजा खुसुर खुसुर को मिस्ट ना होने दें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं नए और पुराने गानों से थिरकते हुए प्रतिभागियों ने अपने डांस का हुनर जम कर दिखाया रविवार शाम को राइपूर के अंबूजा सेटी सेंटर मौल में डांस बैटल कॉम्पेटिशन रखा गया जिसमें सेमी फाइनल से चुने हुए प्रतिभागियों ने अपना हुनर डांस की जरीय सामने रखा और डांस बेटल के बारे में जानकारी देते हुए कारिकरम के आयोजक अनिल जोट सिंगानी ने इस इवेंट में क्या कुछ खास रहा बताया तीस बच्चों को फाइनल में लेके आए हैं जैसे आप देख रहे हैं कि एक से एक बढ़के इन बच्चों ने यहाँ पर परफॉर्मेंस किया और एक खुशी की बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमने कुछ ऐसे बच्चों को भी इन्वाइट किया जो अंडर प्रिविलेच बच्चे थे SOS ग्रूप हमारे साथ है हमारे बीच में हैं उनका एक केमपेंड भी है कि No Child Alone इसा किमपेंड भी हम यहाँ पर चला रहे हैं उन गुरूप के थूप कि जिन बच्चों को आपको जैसे पता होगा कि देश में दो करोड़ बच्चे जिनके पारेंट्स नहीं है तो हम चाहते हैं कि ऐसे बच्चों को लोग अच्छे से आश्रह दे और अनफॉचनेटली जिनके माबाप नहीं हैं तो उन्हें भी जैसे पैरेंट्स के साथ के बच्चों का साथ सम्मान मिले तो उसको लेके एक यहाँ पर हम किमपेंड भी चला रहे हैं और उन बच्चों को उनके साथ एक बैटल एक युद्ध की तरह साथ में खड़ा रखा है वो भी किसी से कम ही है ऐसा मैसेज लेकर हम यहां पर आ रहे हैं मैं धन्यवाद देना चाहता हूं हम भूचा मौल का जो हमें हर इवेंट में सपोर्ट करते हैं मैं धन्यवाद देना चाहता हूं खबर्ची का और एटीवी जो हमेशा हमारे इस इवेंट को आप तक तक और पूरे इसमें अपना हुनर दिखाया था जिसमें सारे अच्छे थे लेकिन मज़े आया और आज फैनल जब हो रहा है तो फैनल में हमको बहुत अच्छा लगा है कि बहुत अच्छा डालेंटेड यहां पर डांसर मिल रहे जिसको आगे स्टेज मिलेगा वहीं इस कारेक्रम में 36 गड़ी डांस की छटा देखने को भी मिली प्रतिभागियों ने इस खास अनुभव को साज़ा किया फबची नीज के लिए केमरा में राकिश राकिश यदो के साथ ममतवानकर की रिपोर्ट नारायन नारायन